नियम। पहला और सबसे ज्यादा जरूरी नियम है इकतालीस दिनों का अज्ञातवास। साधना के दौरान आपको किसी की भी मृत्यु और जिस घर में किसी का जन्म हुआ हो तो साधक वह नहीं जाएगा। आपने भोजन को खुद बनाना है और वस्त्र खुद साफ करने हैं। इसमें समय इकतालीस दिन का लगता है। जाप का समय रात्रि 10 से 1 बजे मध्यरात्रि का होता है। आसन लाल रंग का होगा, वस्त्र भी लाल ही होंगे। माथे पे कुमकुम का टीका लगाना है। दाएं कान में रुई में इत्तर गुलाब, चमेली या मोगरा लगाकर रखना है। सात्विक भोजन करना है और वो भी एक समय साधना काल में एक सरसों तेल का दिया दिन रात जलता रहेगा। साबुन तेल कंघी उस तरह नहीं लगाना, बिना सिले वस्त्र पहनकर साधना करनी है और साधना के लिए एक गोपनीय कक्ष का प्रबंध पहले से ही कर ले। जाप के समय पूजन करें और जाप के समय धूप इत्यादि का प्रबंध करें। दिन में कम से कम दो घंटे त्राटक करते हुए मंत्र जाप करें। अपने मन में नकारात्मक विचार न रखें और पूर्णत्या ब्रह्मचर्य का पालन करें। भूमि पर ही शयन करें। साधना के दौरान किसी भी गर्म तासीर के भोजन का प्रयोग न करें। माता जी के भजन कीर्तन करते हुए ही समय यापन करें। एक एकांत कमरे में पूर्वाभिमुख होकर एक आम की पटरी पर लाल रंग का वस्त्र बिछाकर माता की फोटो रखकर रक्त पुष्प माला डाले और कलश स्थापना करें। फिर एक सरसों के तेल का दिया और एक देशी घी का दीपक प्रज्वलित करें। माता का करुण भाव से आवाहन और स्थापन करें। सामान्य रूप से पूजन करने के उपरांत सिद्धि प्राप्त करने के लिए माता जी के सामने संकल्प लें और घेरा लगाकर साधना करें और कोई भी साफ माला एक सौ आठ दानों वाली लेकर रात्रि में इस निम्नलिखित मंत्र का जाप करें। उससे पहले गणेश जी और अपने गुरु जी के मंत्र की पांच से पांच माला जाप करें। जितनी भी सामग्री का प्रयोग करें वो सामग्री किसी अन्य देवता की पूजा में प्रयोग ना किया हो। नित्य प्रति गाय के गोबर की आग पर देसी घी गुग्गुल बतासे मिलाकर होम करें। एक लाल ध्वजा, एक नारियल, एक लोटा जल, एक फूल माला, ग्यारह लौंग, ग्यारह छोटी इलायची, ग्यारह गुलाब के फूल, माता जी का सोलह सिंगार, पांच लड्डू, जोड़ा खम्मनी, पांच बतासे, ग्यारह गुलगुले, ग्यारह मालपुए, दो सौ पचास मिक्स मिठाई, एक शराब का पौवा और थोड़ा सा हलवा। ये सामान प्रतिदिन आपको बदलना है और चढ़ाए हुए सामान को किसी निर्जन उजाड़ में रख देना है।
दूसरे दिन फिर से नया सामान चढ़ाना है, बिना घेरा लगाए ये साधना बिल्कुल नहीं करनी। घेरा मंत्र आसन कीला बासन कीला कीला अपनी काया, जगदा मसान कीला अपनी छाया, आयतुल कुर्सी कच्छ कुरान आगे पीछे तु रहमान धड़ राखे खुद सिर राखे सुलेमान दुहाई अली मौला दी। उपरोक्त मंत्र को एक माला जाप करके आपने जिस्म पर फूंक मार लें। फिर निम्नलिखित मंत्र से लगातार त्राटक करते हुए खुली आंखों से जाप करना है। इससे आपको जबरदस्त रूहानी नजर प्राप्त होगी। माता का सिद्धि मंत्र नमो आदेश गुरु को माई मदानन बंगालन पाप छोड़ धर्म पर आए, कलकत्ते खेड़े नु मन के थान धनेश्वर नु मन के नागे गुरु ने मन के मेरी चले चलाए ना चले तालूना चमारी के नरक कुंड चे गिरे, चले मंत्र पुरो वाचा देखा माई मदानन बंगालन तेरे काले ईन दा तमाशा।